भारत बाट बेलहिया नाका हुदै आयका चार जना नेपाली मा कोरोना संक्रमण पुस्टी भाई पने उनिहरू सिमा बाट ने बेपत्ता मनेगा छन। सरकारी निकायकों आखा छल्दे सिमा नाका बाट बेपत्ता मनेका चार संक्रमीत काहा छन। कुने पत्त लाग न सकेगो सही ना हेल्थ डेक्स इस्थापना पसी बेलाहिया नाका बाट साड़ी 10 हजार बड़ी नेपाली फर्किये तरजन सकती को अभाब मां हेल्थ डेक्स मां जम्मा असी जना को मात्र एंटीजेन परिश्ण भाईगो सा जसले गर्दा रुपंदही मा कोरोना संक्रमण को दर काहाली लाग दरुप मा बड़े गाएगो छा एक रिपोर्ट भारत बाट रोजगारी गरी फर्किये का नबल पराशिका एक पुरुषको रुपंदही को बेलाहिया नाका मा एंटीजेन्ट जाज गर्दा कोरोना संक्रमण पुष्टि भायो होल्डिंग सेंटर मा बशी रहेका उनी कोरोना पुष्टि पछी तेहा बात भागे अहीले उनी कहा छन भन्ने अत्तो पत्तो नहीं छाई न उनी जस्ताई बिलाहिया नाका हुदै फर्किने अन्ये तीन ज जनामा पनी कोरोना फुष्टि भायो तर उनी हरु पनी कहा छन भन्ने जानकारी सरकारी निकाय संगर्ने छैन उनी हरुको खोजीमा पनी कुने तदारुकता देखाईये को छैन भारत मा दोस्रो लहर को कोरोना संक्रमण फईलिये पछी बेलाहिया नाकामा गय को चैत्र 10 ग गेड में आयो एडेस हम एडेस और आर्नाम इंट्री गरे भागी कोई होल्डिंग सेंटर में राखे न पार कोई एमबीजर नाके हेल्थ डेक्स स्थापना पछी भारत बाट साडे 10 जार बडी नेपाली हरू सोदेश फर्किये का छन इमध्य अहिले सम्म असी जनाको मात्रे एंटी जेंट जाज भाई को छा जिल्लामा कोरोना संक्रमर दर उच्च बंदे गए पाछी जिल्ला इस्तरे कोभीट संकट ब्यबस्थापन केंद्राले सिमानाकामा होल्डिंग सेंटर स्थापना आइसोलेशन, आइसी यू, भेंटिलेटर थब गरनेर होटेल हरूलाई आइसोलेशन बनावने तयारी गरे माकश मिना सेंटरण बनावने ठेटर पतर होुचत बंदे गरेल आइसोलेशन, आइसी यू, आइसोलेशन, गरेशन बनेर हो थे बनेर आइस बंदे गरेचामा है सत्र जनाको ICU र आर्चनाको भेंटिलेटर मा उपचार जारी छ जिल्लामा तिब्र रूपमा फईल अदुस संक्रमनला रोकन सिमामा कडाई संगे स्वास्ते मावदंड पालनाला थब प्रभावकारी बनावन पने देखिये को छ निवस्ट्रण्डिफकलागी भाईरहवाबाट टीवी जनलिस्ट प्रकास न्योपानेक रिपोर्ट